ऑस्ट्रेलिया के भी किंग बने कोहली, ऐसा करने वाले इकलौते बल्लेबाज। विदेशी धरती पर कोहली का राज। भारत बनाम पाकिस्तान के बीच 23 अक्टूबर को महामुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में विराट कोहली ने 82 रनों की धमाकेदार पारी खेलते हुए टीम इंडिया को बड़ी शिकस्त से बचाया और एक ऐतिहासिक जीत दर्ज करवा दी। इस मुकाबले में भारतीय पूर्व कप्तान विराट कोहली ने 82 रनों की नाबाद पारी खेली। इस पारी की सबसे खास बात विराट कोहली की इनिंग बिल्ड करना रहा, जिसमें उन्होंने अपना समय लेते हुए न केवल टीम को मुश्किल परिस्थितियों से उबारा, बल्कि भारतीय टीम को एक सबसे यादगार जीत दिला दी। लेकिन अब इसी जीत के बाद विराट कोहली ने ऑस्ट्रेलिया की धरती पर एक ऐसा रिकॉर्ड दर्ज कर लिया है जो आज से पहले कोई अन्य बल्लेबाज नहीं कर पाया है। ये रिकॉर्ड भी रनों का ही है और ये रिकॉर्ड सबसे ज़्यादा रन बनाने का भी है। चलिए जानते हैं वो कैसे। आपको बता दें, विराट कोहली ने ऑस्ट्रेलिया के मैदान MCG पर पाकिस्तान के विरुद्ध 82 रनों की पारी खेली और उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के मैदान में यानी कि ऑस्ट्रेलिया में अपने T20 अंतर्राष्ट्रीय में 500 रन पूरे कर लिए हैं। अब इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया में तीनों ही प्रारूपों में, चाहे वो टेस्ट हो या फिर वनडे, विराट कोहली 500 रन बनाने वाले एकमात्र बल्लेबाज बन गए हैं। विराट कोहली के नाम ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट क्रिकेट खेलते हुए 1352 रन हैं। वहीं वनडे में ये आंकड़े 1327 हो जाते हैं। T20 में कुल अभी तक विराट कोहली के नाम 533 रन हैं। विराट कोहली ऐसा करने वाले पूरे विश्व क्रिकेट में एकमात्र बल्लेबाज हैं। ये बात तो मानना होगा कि जब से विराट कोहली आराम के बाद वापस लौटे हैं, विराट कोहली धांसू फॉर्म में हैं। और अगर विराट कोहली इसी तरह से बल्लेबाजी करते रहे तो वो दिन दूर नहीं होगा जब एक बार फिर से टीम इंडिया 15 साल के बाद T20 विश्व कप उठाएगी। अब विराट कोहली से यही उम्मीद की जा रही है कि वो अपने इस फॉर्म को जारी रखें। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।